नमस्ते आपका स्वागत है हमारे चनल ग्रेमेटर्स बॉट में और हमारी आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूं कि आप खुद का टेलिग्राम पे रीनेम बॉट कैसे बना सकते हैं और इस बॉट को मैं आज होस्ट करने वाला हूं को यह वेबसाइट पे ज को है वो हैल्दी और यहीं आज की पहली वीडियो होने वाली यूट्यूप पे गरी प्यूटे को अपे वह आप को बात हैं ग करके और उसके बाद आपको यहां पर source code मिल जाएगा इस button पर और यहां help पर आपको बाट की commands मिल जाएगे जो users के लिए है rename command से आप किसी भी file को rename कर सकते तो मेरे पास यहां पर एक test file मैंने ली हुई है तो यहां पर एक video है मेरे पास जिसका size है 750 MB लगबग 740 MB एप्रोक्स और मैं हापर इसे rename करूँगा तो मैं इस क्या करूँगा MP4 format में मेरे को यह file चाहिए तो मैंने इसे send कर दिया तो हमारी जो file है downloading होनी start हो चुकी आप यहां पर देख सकते हैं और यहां पर आपको process भी दिख्या है ठीक हमारा process बार यहां पर आ चुका है और आप यहां पर speed भी देख सकते हैं मैंने इस file को जब testing में किया था तो मेर यह जो यह file थी यही same file यह 740 MB की file मेरे को इसने 6 minute के अंदर download upload करके rename करके दे दी थी और यही file और अब तक में जब तक हमारी यह file यहां पर download और upload होगी rename होगी तब तक मैं इस bot के और features आपको दिखा देता हूं आपको यहां पर दूसरी option मिल जाती है settings की जब settings command को आप यहां पर use करेंगे तो आपको यहां पर option मिल जाएगा कौन सा custom caption का custom thumbnail का आपको कोई भी thumbnail set करना है तो बस यहां पर file में जाएगे और वहां पर जो आपकी video है कोई भी तो मैं इस thumbnail को यहां पर use कर लेता हूं इसे यहां पर send कर दिया तो हमारे जो thumbnail होगा वो by default अपने आप send हो जाएगा जब भी आपको image send करेंगे इसके बाद आप caption set करना चाहते तो उसमें क्या ह packet file name देके जो new file है उस file को mention कर सकते है caption में size भी उसका mention कर सकते है और duration भी mention कर सकते है तो मैं इन सब को यहां पर use कर लूँगा space देके मैं सब को यहां पर लिख दूँगा तो यह मैंने caption यहां पर add कर दिया और आगर आपने कोई पहले से caption set करा हुआ है तो delete caption से वो caption delete हो जाएगा आप show caption पर click करेंगे तो आपको यहां पर caption आपका नजर आ जाएगा जो मैंने अभी set किया है हाँ आप यहां पर कुछ और भी caption के अंदर रख सकते हैं जैसे join my channel भी आपने set करें हुए है तो मैं वापस यहां पर settings में जाओंगा और आप यहां पर upload mode पर जब आप जाएंगे तो आपको यहां पर upload मिल जाते हैं डोक्यूमेंट आपको यहां पर audio format मिल जाता है document default मिल जाता है और documents मिल जाता है और एक video format आपका यहां भी मिल जाएगा देखो चीचाम आपको आपको लुग यहां देख कर दी ता हूं अ कर दिया है विखतने हु मैंने इसे डीफॉल्ट पर कर लिए तो हमारी Tanapais के शो क्मंजे हुआ को Crash आपको यहां पर यूज करने और वो थमने लिए यहां पर डिलीट हो जाएगा तो यह तो यहां पर यूज हो गया मैं इसे डाल लेता हूं यहां पर कैप्शन कि हमारी वीडियो में आ जाए वह इसके बाद आपको यहां पर ओनर कमांड में आपको दिखा देता हूँ ओनर कमांड में आपको क्या मिल जाते है कि आप यहां पर किसी भी यूजर को अपने बाट से ही बैन कर सकते है कि आपको user वो आपके bot को use कर रहा है आप चाहते कि वो user आपके bot को use ना करे तो आपको slash band command use करने है और उस user का या तो username या उसकी user id telegram की आपको डाल देनी है वो user आपके bot को फिर use नहीं कर पाएगा unband करना जाते तो वो ही आपको simple process repeat करना होगा unband command के साथ तो वो user unband हो जाएगा stats command से आप पतागा सकते हैं कि कितने bots कितने users आपके bot को use कर रहे हैं और कितने users ने आपको बाट को कितने कब तक start किया है तो अभी तक हमारे bot को सिर्फ एक ही user ने start करा जो कि मैं खुद हूँ और broadcast आप messages को deliver कर सकते हैं सारे users के पास जो जो इस bot को use कर रहे हैं तो यह हमारी command सी total इस bot के अंदर about में आप यहाँ पर जाएंगे तो आपको यहाँ पर मिल जाएगा bot का link मिल जाएगा और आपको यहाँ पर जिसने इस bot को link मिल जाएगा मैं वापस यहाँ बैक कर लेता हूँ तो आप यहाँ पर डाउनलोड हमारी देखेंगे तो हमारी download यहाँ पर वही जो टेलेग्राम की नॉर्मल स्पीड है डाई एमबी की maximum जो आती है वही स्पीड से यहाँ पर download और जो कि काफी सही स्पीड है मैंने आप यहाँ देख सकते हैं यहाँ पर तीन बज़ के पांस मिनट पर इसे सेंड किया था और अभी तीन बज़ के चार मिनट नौ मिनट हो रहे है यानि अभी इसे चारी मिनट हुए download होते हुए अब जब तक यह download हो रही है मैं इस बॉट का source code का आपको लिंक दे देता हूँ इस बॉट के जो source code है वो आपको वीडियो के description box में मिल जाएगा आप उस source code के अपने browser के अंदर open कर सकते हैं और आपको यहाँ पर deploy to heroku और को यह दौनों का बटन मिल जाता है जो आप set कर सकते हैं bot father के अंदर जो कि आप bots को command को use करेंगे और यहाँ पर जो हमारे variables है आपको बहुत ही simple है बस आपको यहाँ पर 5 ही variables का use करना है और bot में काफी सारे features हैं जो की काफी अच्छे हैं जैसे आपको मैंने पहली बता दिया custom caption available है custom thumbnail है speed तो काफी सही है सरी name bot की मै available है इसमें three upload मतलब वही है मैंने आपको बताया कि तीन तरह की files को upload कर सकते हैं और जल्दी इसके अंदर जो owner है वह इसके अंदर 2GB plus files का भी upload add कर देगा इस bot को host करने के लिए आप यहां पर देख सकते हैं यहां पर आपको सिर्फ bot token चाहिए API ID चाहिए API hash चाहिए और दूसरा आपका telegram की user ID चाहिए और एक MongoDB URL जो की आपको simply बहुत आसानी से मिल जाता है इसके लिए आपको ज्यादा मेहनत करने की जरूरत है नहीं वह मैं अभी जब आपको bot deploy करके देखाऊंगा तब मैं आपको बताऊंगा तो देखो हमारी जो file है वह यहाँ पे upload भी हो चुकिए आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो हमारा custom caption था वह यहाँ पर आ चुका है ठीक है और आप यहाँ पर देख सकते है कि जो हमारी file है वह ग पर आप यहाँ हो चुकि अब मैं इस बॉट को क्या करूंगा तो हमारी सर्विस यहाँ पर डिलीट हो रही है अब मैं आपको एक बार दिखा देता हूं जब में में बहुत बहुत देलीट हो जाएगा तो यह आप यहाँ रिस्पॉंड नहीं करेगा अब यहां पर सिर्फ डिलीटिंग ही आ रही है अगेन मैं यहां पर स्टार्ट दबाऊंगा तो देखो हमारा बॉट अब यहां पर रिस्पॉंड नहीं करा है हमारा बॉट यहां पर क्लोज हो चुका है अब मैं क्या करूँगा इस सर्विस को दुबारा क्रियेट करूँगा आपको क्या करना बस कोईब अकाउंट के अंदर अपने लॉग इन करना है अगर आपको यह नहीं पता कि आप कोईब पर अकाउंट कैसे क्रियेट करें तो आप हमारी वीडियो को देख सकते हैं वैसे होता आप कोईब जो है नई अकाउंट को बिना credit card के allow नहीं कर रहा है account create करने के लिए तो मैंने यहाँ पर create service पर click कर दिया है उसके बाद बस आपको अपनी repo या हमारी repo का link copy करना है और यहाँ पर डाल देना है और उसके बाद आपको scroll down करके यहाँ पर जब यह load हो जाएगा तो green button पर continue के उपर click करना है जो कि आपको यहाँ पर chat button के पीछे मिल जाएगा तो continue के आपको डबा देना है इसके बाद आपको यहाँ पर मिलेगी build and deployment settings आपको override कर देना है कि इसके उपर run command के उपर और आपको repo पर जाना है view codes पर click करना है और आपको यहाँ पर एक file मिलेगी run command.txt के नाम से इस file के अंदर जो भी text लिखा हुआ है वो पूरा text आपको copy कर लेना है पूरा copy कर लेना और आपको यहाँ पर run command के अंदर डाल देना है जिससे हमारी इस command के मदद से हमारा जो बाटर वो start होगा आपको यहाँ पर advance पर क्लिक करना है और अब आपको क्या करना है यहाँ पर config खोल लेना है अपना अपनी config.py आपको file open कर लेनी है और यहाँ पर आपको सबसे पहले API ID आपको enter कर देनी है अपने telegram की API ID और देखो अगर आपको यह भी नहीं पता ना API hash पहले से निकाला हुआ है बस मैं उसी को यहाँ पर फटा फट डाल दूँगा देखो port को आप delete मत करना है यह port वाला variable बहुत जरूरी है इसके बिना आपको जो bot है वो कोईब के उपर run नहीं होगा हमारा दूसरा variable है वो API hash है जो हमारा API hash और API ID है आपको एक साथ ही टेलेग्राम से मिल जाता है जो मैंने already निकाला हुआ है मैं बस उसी को यहाँ पर डाल दूँगा इसके बाद हमारा तीसरा वेली बलाता जो कि है owner ID, owner ID में क्या होता है कि यह आपका टेलेग्राम की user ID होती है जिसे आप Rosebot वगरा से पता कर सकते है और अगर आपको यह नहीं पता कि आप अपने टेलेग्राम की user ID कैसे पता करे तो simply आप अपने टेलेग्राम पर YouTube पर सर्च कर सकते है how to get your टेलेग्राम user ID और आपको बहुत सारे ऐसे वीडियो मिल जाएंगी जो already available है और हमारे चैनल पर भी है मैंने ऐसी वीडियो बनाई हुई है आप उसे देख सकते हैं इसके बाद हमारा तीजरा वेरियेबल आता है चौथा वेरियेबल जो कि यह और चैनल यहां पर आपको अपने टेलेग्राम की user ID डालनी है अपने जिस चैनल के अंदर आप 4 सब्सक्राइब करना चाते हैं कि इस चैनल को जॉइन करें बिना कोई भी user आपके bot को use नहीं कर पाएगा अगर आप public bot बना रहे हैं तो और उसके बाद हमारा last variable आता है जो कि database URL इसे बराने में आपको थोड़ी दिक्कत आ सकती है mongodb URL आप कैसे बनाए अगर आप नए है तो इसके उपर एक वीडियो मैं आपको वीडियो के description box में दे दूँगा ये देखो ये मेरा mongodb URL जो मैंने already create करा हुआ है मैं बस इसी को यहाँ पर यूज कर लूँगा और value के अंदर यहाँ पर डाल दूँगा ठेक है तो मैंने पांचो variable यहाँ पर डाल दी है यहाँ पर आपको दो variable और मिल जाते है स्टार्टे में कौन से band users और download location का download location को आपको छेडने की ज़रूरत नहीं है यहाँ पर band users के अंदर आप उन users की ID यूज कर सकते है जिन users को आप पहले से ही band करना चाते है बाट को यूज करने से तो मैं ऐसा नहीं चाहता तो मैं बस यहाँ पर simply deploy के उपर click कर दूँगा और हमारा जो बाट होगा यहाँ पर deploy होना start हो जाएगा अब यह provisioning state में है मेरा जो बाट होगा यहाँ पर 3-4 मिनट के अंदर ही deploy हो जाएगा मैं एक बार आपको फिर से बाट run करके दिखा देता हूँ हमारा बाट अभी यहाँ पर run नहीं हो रहा है अब मैं यहाँ पर 2-3 मिनट के लिए wait करता हूँ 24 दिसंबर 2022 को कि मेरे सब्सक्राइबर्स मेरे चैनल के लिए और मेरे लिए कितने loyal है मैं बस बहुत आपको देहे दिल से शुक्रियाद कहना चाहता हूँ इस चीज के लिए कि आपने मेरे को इतना support करा specially इन दो users को thanks और मैं सभी को इतना thanks कहना चाहता हूँ लिखा जाए गा तो हमारा एक step पूरा हो चुका है डूसर्व वोगा आपका deployment का तो उसके लिए आपको जाना होगा यहां पर runtime logs पर runtime logs पर आप यहां पर जाएंगे तो आपको waiting for logs पर कुश्टाइम के लिए आएगा तो आपको यहां पर वेट करना होगा जब तक आपके लोग्स यहां पर लोड नहीं होते लोग्स अभी यहां पर क्यों नहीं आ रहे क्योंकि हमारी जो डिप्लॉइमेंट वो अभी स्टार्टिंग स्टेट में आई है चालू नहीं हुई है मैं फिर से यहां पर रन टाइम लोग्स में जाता हूं और वेट करूंगा हमारे लोग्स के आने का तो देखो हमारे यहां पर बॉट डिपलॉय हो चुका है अब यहां पर देखेंगे कि यहां पर तो लिखा रहा है लेकिन जैसे ही आप इस पेज को एक बार रीफ्रेश करें कि रीफ्रेश करने के बाद आपको यहां पर बस कुछ सेगेंड वेट करना और आपके जो यहां पर डिपलॉयमेंट आपको दिख रही है अपने अप हैल्दी हो जाएगी और एक बार मैं अपने यहां पर रन टाइम लोग्स भी देख लेता हूं रन टाइम लोग्स में आ नहीं डाला जो का जो कि था बॉट टोकन तो मैं एक बार यहां पर देख लेता हूं यहां पर यहां पर यहां पर बनाया हुए बस उसी को यहां पर डाल दूंगा इसी वजह से मेरी डिपलॉयमेंट अभी ज्यादा दे तक अनहल्थी मेरे को दिखा रही थी अब मैं फिर स जो मैंने अभी किया है वह यहां पर स्टार्ट हो जाएंगे तो हमारे देखो डिपलॉयमेंट फिर से क्यूड के अंदर आ चुकी है पैंडिंग दिखा रही है आपको यहां पर और हमारे जो पिसली डिपलॉयमेंट वह अनहल्थी इसलिए है क्योंकि मैंने सारे वैरियव अभी तक भी आगये हैं हमारे लॉक्त आ चुके हैं अभी जो हमारी डिपलॉयमेंट वह चली रही है जब तक है पूरी नहीं उजाती तब मैं आपको लास्तन दिखाऊंगा कि आपको कैसे पदा लगए हैंग आपके बहूर्ट पूरी हो चुकी है और यहां पर मैंने एक एक बार इस पेज को बस रीफ्रेश करा है और मेरी जो डिप्लॉइमेंट आप यहां पर देख सकते हैं रन टाइम लॉक्स को मैं एक बार यहां पर आपको ओपन करके दिखा देता हूं तो जब आप लॉक्स में जाएंगे तो आपको लास्ट में बस एक ही लाइन को नोट करना है यहां पर आपको लास्ट में दिखेगी ग्रे मैटर्स टेस्ट बाट इस सक्सेस्फुली स्टार्ट यानि जो भी आपके बाट का यूजर नेम होगा वो आपको यहां पर नजर करें और हमारे टेलिग्राम चैनल जो की है ग्रेमेटर्स बाट इसको भी रेगुलर अपडेट्स के लिए जरूर जोइन करें और अगर आपको इस बाट को डिपलॉय करने में कोई भी इश्यू आता है तो आप यहां पर सपोर्ट ग्रूप पे मैसेज कर सकते हैं और एक द